हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Udipta Paul और आज हम लोग बात करने वाले हैं standard form of LPP के ऊपर। देखिए, कोई भी LPP जो हम लोग का गिवन होता है क्वेश्चन में, वो जनरल फॉर्म में गिवन होता है। और अगर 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 हम उसको simplex method से सॉल्व करना चाहते हैं तो उस general LPP को पहले standard form में कन्वर्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो जो general LPP होते हैं उसको standard form में कन्वर्ट करने के लिए कुछ स्टेप्स होते हैं। वो स्टेप्स क्या होते हैं हम लोग पहले वो सीख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए, पहला स्टेप क्या है कि write down the objective function in maximization form. इसका मतलब क्या है कि हम लोग जानते हैं जो ऑब्जेक्टिव फंक्शन होता है वो मैक्सिमाइजेशन टाइप का भी हो सकता है, मिनिमाइजेशन टाइप का भी हो सकता है। अगर मैक्सिमाइजेशन टाइप का है तो उसको चेंज करने का कोई भी ज़रूरत नहीं है, बट अगर वो मिनिमाइजेशन टाइप का है, अगर वो मिनिमाइजेशन टाइप का है तो उसको पहले हमको क्या करना पड़ेगा, उसको मैक्सिमाइजेशन टाइप में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और जो न्यू ऑब्जेक्टिव फंक्शन आएगा उसको हम लोग जेड डैश नाम से डिनोट करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल देखिए, अगर क्वेश्चन पे अगर जो ऑब्जेक्टिव फंक्शन है, अगर वो गिवन है कि minimize z equal to minus five x one plus three x two, तो हम लोग क्या करेंगे, उसको माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करने से क्या हुआ कि ये वाला हो जाएगा फाइव एक्स वन और प्लस माइनस है माइनस थ्री एक्स टू, और ये जो न्यू ऑब्जेक्टिव फंक्शन आया है इसको हम लोग क्या नाम देंगे, मैक्स जेड डैश, ठीक है। तो अगर ऑब्जेक्टिव फंक्शन अगर मिनिमाइजेशन टाइप का है तो उसको हम लोग माइनस वन से मल्टीप्लाई करके उसको मैक्सिमम मैक्सिमाइजेशन फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। ओके, सेकेंड स्टेप में देखिए क्या है, स्टेप टू कि convert all the inequalities into equalities. इसका मतलब कि जो हम लोग का जो हम लोग क्या जानते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्टिव फंक्शन के बाद LPP में क्या होता है कि subject to some constraints, some restrictions. उसमें जो कॉन्स्ट्रेंट्स होता है वो either less than equal to type में होता है, नहीं तो greater than equal to type में होता है, ठीक है। तो देखिए, less than equal to type होने से हम लोग क्या करेंगे और greater than equal to type होने से हम लोग क्या करेंगे। First of all less than equal to type होने से भी उसको हम लोग इक्वल साइन पे, मतलब इक्वल साइन पे कन्वर्ट करना पड़ेगा, and greater than equal to sign होने पर भी उसको हम लोग इक्वल साइन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। पर वो हम लोग कैसे करेंगे, देखिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, स्लैक वेरिएबल। इसका मतलब क्या है, ये पे देखिए, फॉर एग्जांपल कोई एक इनइक्वालिटी ये गिवन है कि two x one plus three x two less than equal to five, तो इसका मतलब क्या होता है कि टू एक्स वन और थ्री एक्स टू को ऐड करने पर भी वो जो क्वांटिटी आएगा वो फाइव से आइदर छोटा है नहीं तो इक्वल है। तो आइदर फाइव से छोटा है मतलब क्या है कि लेफ्ट हैंड साइड छोटा है और राइट हैंड साइड बड़ा है। तो दोनों को इक्वल करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस साइड जिस साइड छोटा है उस तरफ कुछ क्वांटिटी मुझको बाहर से ऐड करना पड़ेगा। सो जो क्वांटिटी हम लोग ऐड करते हैं एक्स्ट्रा से, जो उसको हम लोग मैंने यहाँ पर नाम दिया S one, this is called slack variable. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, this is called slack variable. तो अगर less than equal to sign है तो हम लोग क्या करते हैं, स्लैक वेरिएबल को ऐड करते हैं और ये साइन इक्वल में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। एंड सिमिलरली देखिए यहाँ पे, वेट, यहाँ पे देखिए कि अगर three x one plus four x two greater than equal to seven है, इसका मतलब क्या है कि लेफ्ट हैंड साइड में जो क्वांटिटी है वो सेवन से ज़्यादा है, सात से ज़्यादा है, तो इस तरफ कुछ घटाना पड़ेगा तभी तो जाके ये लेस ग्रेटर देन जो साइन है वो इक्वल में कन्वर्ट होगा। तो इस तरफ इसको इक्वालिटी में कन्वर्ट करने के लिए इस तरफ जो क्वांटिटी हम लोग घटाते हैं minus S two, this is called surplus variable, this is called surplus variable. तो देखिए क्या हो गया कि this, uh, three x one plus four x two minus S two equal to seven. So less than equal to sign होने से हम लोग जो क्वान्टिटी ऐड करते हैं उसको बोलते हैं स्लैक वेरिएबल, और greater than equal to sign होने से उसको कुछ क्वान्टिटी माइनस करना पड़ता है and this is called surplus variable, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे यही लिखा है कि अगर less than equal to sign है तो हम लोग स्लैक वेरिएबल बाहर से ऐड करते हैं और greater than equal to sign होने से सरप्लस वेरिएबल हम लोग बाहर से माइनस करते हैं, ठीक है। उसके बाद ये क्या लिखा है, the right hand side element of each constraint should be made non negative. The right hand side element of each constraint should be made non negative. मतलब फॉर एग्जांपल कि कोई एक, अ, कॉन्स्टेंट है जिसमें इक्वल टू देखिए आप किस तरह इस तरफ राइट हैंड साइड में क्या है माइनस फोर, तो राइट हैंड साइड में जो भी एलिमेंट रहेगा सबको मुझको क्या करना पड़ेगा, non negative, that is positive में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो पॉजिटिव में हम लोग कैसे कन्वर्ट करेंगे, अगर राइट हैंड साइड में माइनस वन से है, माइनस साइन है तो हम लोग दोनों तरफ माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे। माइनस वन से मल्टीप्लाई करने से क्या मिलेगा कि minus two x one minus three x two plus S one equal to four. That is हम लोगों ने क्या किया, multiplying by minus one. Okay, और जो लास्ट स्टेप है उसमें क्या है देखिए, all variables must, must have non negative values. That is हम लोग क्या जानते हैं, कोई भी LPP में जो डिसीजन वेरिएबल्स होता है X one, X two, S one, S two सब नॉन नेगेटिव होना चाहिए, ठीक है, नेगेटिव नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जांपल कि कोई एक इनइक्वालिटी कांस्टेंट गिवन है कि two x one plus three x two less than equal to five, इसमें एक्स वन का वैल्यू क्या है, x one is greater than equal to zero, that is x one is non negative, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट इसमें क्या है कि x two is unrestricted in sign, x two is unrestricted in sign. तो अनरेस्ट्रिक्टेड, अनरेस्ट्रिक्टेड का मतलब क्या होता है कि एक्स टू जो क्वांटिटी है इसके ऊपर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, मतलब ये पॉजिटिव भी हो सकता है या नेगेटिव भी हो सकता है। पर हम लोग क्या जानते हैं कि all variables should be non negative, that is negative नहीं हो सकता है। तो अगर एक्स टू अगर नेगेटिव है भी तो उसको हम लोग क्या करेंगे, कोई भी दो नॉन नेगेटिव वैल्यूज़ का डिफरेंस के फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है। That is जैसे कि देखिए यहाँ पे देखिए एक्स टू का अनरिस्ट्रिक्टेड, अनरिस्ट्रिक्टेड बोला है तो एक्स टू का हम लोग क्या मानेंगे, x two dash minus x two double dash, जहाँ पे x two dash and x two double dash दोनों ही क्या है, नॉन नेगेटिव है। ओके, आ, तो देखिए जैसे कि फॉर एग्जांपल सपोज कि x two minus, minus two है, कितना है कि माइनस टू, तो हम लोग एक्स टू को क्या लिखेंगे तब वन माइनस थ्री, ठीक है, क्योंकि वन भी पॉजिटिव है थ्री भी पॉजिटिव है। सो अगर एक्स टू अगर अनरिस्ट्रिक्टेड है तो उसको हम लोग दो नॉन नेगेटिव वैल्यूज़ का डिफरेंस के फॉर्म में उसको हम लोग लिख सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पे less than equal to sign है, इसके मतलब इसमें हम लोग क्या, क्या करना पड़ेगा, स्लैक वेरिएबल ऐड करना पड़ेगा बाहर से। सो क्या है कि two x one plus three into और जो एक्स टू है उसको हम लोग क्या लिखेंगे, x two dash minus x two double dash and less than sign है मतलब इस तरफ छोटा है तो कुछ ऐड करना पड़ेगा तभी तो इक्वल होगा। तो मैंने क्या किया, एस वन ऐड किया। तो यहाँ पे क्या होगा कि x one x two dash x two double dash and S one are all greater than equal to zero, ठीक है। तो ऐसे हम लोग करते हैं। तो कोई भी LPP को अगर जनरल फॉर्म से standard form में कन्वर्ट करना है तो पहला फॉर्म, पहला स्टेप क्या है कि objective function should be maximization form. तो ऑब्जेक्टिव फंक्शन जो है अगर वो मिनिमाइजेशन फॉर्म में है तो उसको मैक्सिमाइजेशन फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे, जस्ट माइनस वन से मल्टीप्लाई करके, और ऑब्जेक्टिव फंक्शन को जेड को जेड डैश मान लेंगे, ठीक है।
सेकेंड स्टेप में क्या बोला है कि convert all the inequalities into equalities, मतलब कि अगर less than equal to sign है, मतलब छोटा है लेफ्ट हैंड साइड, तो उसको इक्वल करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि लेफ्ट हैंड साइड में कुछ क्वांटिटी बाहर से ऐड करना पड़ेगा। तो जो क्वांटिटी हम लोग ऐड करते हैं उसको बोला जाता है स्लैक वेरिएबल। और ग्रेटर देन साइन होने से मतलब लेफ्ट हैंड साइड जो क्वांटिटी है वो राइट हैंड साइड क्वांटिटी से क्या है, ज़्यादा है। तो दोनों को इक्वल करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि लेफ्ट हैंड साइड से कुछ क्वांटिटी को घटाना पड़ेगा। तो जिसको हम लोग घटाते हैं उसको हम लोग माइनस करते हैं और इसको बोला जाता है सरप्लस वेरिएबल। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे मैंने एस वन क्या है स्लैक वेरिएबल, और, और यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो एस टू ये क्या है सरप्लस वेरिएबल। ठीक है, अच्छा नंबर थ्री क्या है, जो राइट हैंड साइड है कांस्टेंट का वो हमेशा नॉन नेगेटिव होना चाहिए, मतलब पॉजिटिव होना चाहिए, नहीं तो जीरो होना चाहिए। अगर नेगेटिव है तो हम लोग माइनस वन से दोनों तरफ मल्टीप्लाई करके उसको पॉजिटिव कर लेंगे। एंड जो लास्ट स्टेप क्या है, तो all the variables must have non negative values. तो जितना भी डिसीजन वेरिएबल्स है सबका वैल्यू पॉजिटिव होना चाहिए। अगर उसमें से कोई भी वैल्यू अगर अनरिस्ट्रिक्टेड है, साइन अनरिस्ट्रिक्टेड इन साइन है, मतलब कि उस वैल्यू के ऊपर कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो उसको हम लोग दो नॉन नेगेटिव वैल्यूज़ का डिफरेंस के फॉर्म में पहले लिख लेंगे। ठीक है, और उसको हम लोग यहाँ पे लिख एक्स टू के जगह पे वो लिख दिया मैंने यहाँ पे। और हम लोग क्या करेंगे, जो लेस देन साइन है इस, इसका मतलब क्या करना पड़ेगा, लेस देन साइन होने से हम लोग को स्लैक वेरिएबल बाहर से ऐड करना पड़ेगा। वही मैंने किया है, plus S one equal to five and all x one x two dash x two double dash S one are greater than equal to zero. तो this are the four, four steps to convert any, uh, LPP from general form to standard form. ठीक है, तो चलिए अभी थोड़ा एग्जांपल देख लेते हैं इसके ऊपर। देखिए ये जो पहला एग्जांपल है, क्या बोला है यहाँ पे कि maximise z equal to five x one plus six x two subject to the constraints three x one plus four x two less than equal to three and four x one plus eight x two greater than equal to twelve. Okay, and x one x two are greater than equal to zero. तो पहला स्टेप क्या था कि अगर ऑब्जेक्टिव फंक्शन मैक्सिमाइजेशन फॉर्म में है तो कोई बात नहीं। तो देखिए ऑब्जेक्टिव फंक्शन मैक्सिमाइजेशन फॉर्म में है तो इसको चेंज करने का ज़रूरत नहीं है। ओके, देन जो यहाँ पे जो कॉन्स्टेंट्स है उसमें क्या है कि लेस देन और इक्वल टू साइन है। तो लेस देन और इक्वल टू साइन होने से हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे स्लैक वेरिएबल को बाहर से ऐड करेंगे। क्यों? क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड जो क्वांटिटी है वो राइट हैंड साइड से छोटा है, तो इस तरह स्लैक वेरिएबल ऐड करना पड़ेगा।
और सेकेंड कॉन्स्ट्रेंट पे क्या है कि left hand side is greater than twelve, that is left hand side twelve से ज़्यादा है। तो अगर ट्वेल्व से ज़्यादा है तो इक्वल करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि लेफ्ट हैंड साइड पे कुछ क्वांटिटी हम लोग को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा। तो जिसको हम लोग घटाएंगे उसको हम लोगों ने, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सरप्लस वेरिएबल, एंड इसको हम लोग यहाँ पे एस टू नाम देंगे, ठीक है। सो देखिए मैंने यहाँ पे यही लिखा है कि introducing one slack variable S one and one surplus variable S two and we convert the given L P P in standard form as follows, ठीक है। तो इसको हम लोग standard form में कैसे कन्वर्ट करेंगे देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल जो मैक्सिमाइज जेड है, ऑब्जेक्टिव फंक्शन है, उसमें मैं लिख लेता हूँ कि maximise z equal to five x one plus six x two, okay. Subject to the constraints, पहला इनइक्वालिटी क्या है कि three x one plus four x two less than equal to three. इसको हम लोग क्या करेंगे कि three x one plus four x two और बाहर से एक क्वान्टिटी हमको ऐड करना पड़ेगा, वो है S one, that is equal to three. जो सेकेंड कॉन्स्टेंट है four x one plus eight x two greater than twelve, four x one plus eight x two, तो ग्रेटर देन है मतलब कुछ क्वान्टिटी घटाना पड़ेगा, उसको हम लोगों ने क्या दे दिया एस टू, ठीक है। और एक चीज़ देखिए हम लोग करना पड़ेगा कि बाहर से हम लोगों ने जो स्लैक वेरिएबल और सरप्लस वेरिएबल को ऐड किया और सब्ट्रैक्ट किया उसको ऑब्जेक्टिव फंक्शन पे लिखना पड़ेगा with the cost zero, with the cost zero, that is zero S one plus zero S two, ठीक है। और जितना भी वेरिएबल्स है that is x one, x two, S one, S two are all greater than equal to zero. तो ये जो फॉर्म है यही हम लोग का क्या है, गिवन LPP का standard form. तो देखिए अभी हम लोग इस दूसरे एग्जांपल को देखते हैं। दूसरा एग्जांपल क्या बोला है, minimise z equal to six x one plus x two. तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए अभी जो मिनिमाइज जेड है, ये जो ऑब्जेक्टिव फंक्शन है मिनिमाइजेशन फॉर्म में है, तो उसको मैक्सिमाइजेशन फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको मैक्स जेड डैश नाम दे देंगे एंड इसका माइनस वन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, that is minus six x one minus x two. Subject to the constraints, पहला इनइक्वालिटी देखिए अभी greater than equal to sign of five है। और एक चीज़ देख लीजिए, राइट हैंड साइड में हर एक क्वांटिटी पॉजिटिव है, मतलब इसको आ, पहले से ही पॉजिटिव है, अगर पॉजिटिव नहीं होता तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करना पड़ता, ओके। अच्छा, फर्स्ट कॉन्स्टेंट पे देखिए पे क्या है, ग्रेटर देन साइन है, मतलब इस तरफ मुझको सरप्लस वेरिएबल माइनस करना पड़ेगा। So three x one plus two x two minus S one equal to five, okay. Then second inequality में देखिए इस तरफ ग्रेटर देन साइन है, तो क्या करना पड़ेगा, और एक क्वांटिटी को माइनस करना पड़ेगा, that is five x one plus six x two minus S two equal to twenty three, okay. And last constant में भी क्या है देखिए, ग्रेटर देन साइन है, जिसमें हम लोग क्या करेंगे कि x one plus four x two minus S three equal to forty. और जितना भी हम लोग का स्लैक और सरप्लस, मतलब जितने भी सरप्लस वेरिएबल है सबका कॉस्ट जीरो है, सो जीरो देके ऑब्जेक्टिव फंक्शन पे लिखना पड़ेगा। ओके, और यहाँ पे x one, x two, S one, S two, S three are all greater than equal to zero. ठीक है, तो ये हो गया standard form of the given LPP। यहाँ पे जो S I, S one, S two और एस थ्री है, ये तीनों क्या है, these are the surplus variable. ठीक है, अच्छा देखिए और एक लास्ट एग्जांपल देख लेते हैं। इसमें देखिए क्या है कि मिनिमाइज जेड, तो मिनिमाइज है मतलब हम लोग क्या करना पड़ेगा, इसको मैक्स जेड मैक्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा मैक्सिमाइजेशन फॉर्म में, माइनस वन से मल्टीप्लाई करके, सब्जेक्ट टू। अभी देखिए यहाँ पे greater than equal to sign है, बट इस तरह माइनस दे के रखा है, तो माइनस है तो क्या करना पड़ेगा, इस तरह माइनस वन से मल्टीप्लाई करने से ये जो ग्रेटर देन साइन है ये क्या हो जाएगा, लेस देन इक्वल टू में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, बट यहाँ पे क्या देखिए एक्स थ्री जो वो अनरिस्ट्रिक्टेड इन साइन है। मैंने बताया था जो वेरिएबल अनरिस्ट्रिक्टेड होगा उसको हम लोग क्या करेंगे, दो नॉन नेगेटिव वैल्यूज़ का डिफरेंस के फॉर्म में लिखेंगे। X three dash and x three double dash दोनों ही क्या है, नॉन नेगेटिव वैल्यूज़ है। सो देखिए इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई करने से क्या होगा कि minus two x one minus four x two minus five, और जो एक्स थ्री है, एक्स थ्री को हम लोगों ने क्या लिया है, x three dash minus x three double dash, और ये हो जाएगा less than equal to nine. Less than equal to होने से हम लोग क्या करते हैं, स्लैक वेरिएबल को ऐड करते हैं, तो इस तरफ हो जाएगा plus S one equal to nine. Okay, और जो सेकेंड कॉन्स्टेंट है उसमें देखिए लेस देन और इक्वल टू है, मतलब इस तरफ एक स्लैक वेरिएबल ऐड करना पड़ेगा। सो आ जाएगा three x one plus two x two plus five x three, sorry five, ये जो एक्स थ्री है तो x three dash minus x three double dash equal to क्या आएगा इलेवन। और जितना भी क्वांटिटी है सबका कॉस्ट यहाँ पे क्या आएगा zero, that is zero x three dash plus zero x three double dash plus zero S one. Okay, और फाइनली जितना भी वेरिएबल्स है सबका वैल्यू क्या होगा, greater than और equal to zero. So this is the standard form of the given LPP। Okay, I hope आपको समझ में आया होगा। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो समझ में आया तो ज़रूर ये वीडियो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। ओके, थैंक यू। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देख मीट करेंगे।